इतिहास के पन्नों में हर दिन किसी न किसी खास घटना से जुड़ा होता है। ऐसे में 26 January के दिन भी कई बड़ी घटनाओं ने देश और दुनिया पर अपनी छाप छोड़ी। भारत में 26 January एक ऐसा दिन है जिसे राष्ट्रीय पर्व के रूप में मनाया जाता है। देश का हर नागरिक, चाहे वो किसी धर्म, जाति या संप्रदाय से ताल्लुक रखता हो, इस दिन को राष्ट्र प्रेम से ओतप्रोत होकर मनाता है। आज ही के दिन भारत का संविधान लागू हुआ था। भारत को 15 अगस्त 1947 को अंग्रेजों से आज़ादी तो मिल गई थी, लेकिन 26 January 1950 को भारत एक संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य घोषित हुआ था। देश दुनिया के इतिहास में 26 January की तारीख पर दर्ज अन्य प्रमुख घटनाओं का सिलसिलेवार ब्यौरा इस प्रकार है।
आज के दिन 1748 में ब्रिटेन, नीदरलैंड, ऑस्ट्रेलिया और सार्डिनिया ने फ्रांस विरोधी संधि पर हस्ताक्षर किए थे। 1837 में आज ही के दिन मिशिगन को अमेरिका का 26वां प्रांत बनाया गया था। इससे पहले फ्रांस की हार के बाद ये ब्रिटिश शासन के अधीन था। अमेरिकी क्रांतिकारी युद्ध के बाद मिशिगन को संयुक्त राज्य को सौंपा गया था। आज ही के दिन 1905 में दक्षिण अफ्रीका में हुई खुदाई में दुनिया का सबसे बड़ा 3106 कैरेट का हीरा कलिनन पाया गया था। भारतीय महिला स्वतंत्रता सेनानी रानी गाइदिन्ल्यू का जन्म आज ही के दिन 1915 में हुआ था। आज ही के दिन 1930 में ब्रिटिश शासन के अंतर्गत भारत में पहली बार स्वराज दिवस मनाया गया था। 1931 में आज ही के दिन सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान ब्रिटिश सरकार से बातचीत के लिए महात्मा गांधी को रिहा किया गया था। आज ही के दिन 1950 में स्वतंत्र भारत का संविधान लागू हुआ और भारत को एक संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य घोषित किया गया। इसके बाद से इस दिन को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। 1950 में आज ही के दिन सी गोपालाचारी ने भारत के अंतिम गवर्नर जनरल का पद छोड़ा और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने देश के प्रथम राष्ट्रपति का पद संभाला था। आज ही के दिन 1950 में उत्तर प्रदेश के सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ के शेरों को राष्ट्रीय प्रतीक की मान्यता मिली थी। 1950 में आज ही के दिन फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया, जिसकी स्थापना 1937 में हुई थी, को भारत का उच्चतम न्यायालय बनाया गया था। भारत के स्वतंत्रता संग्राम के राष्ट्रवादी क्रांतिकारी मानवेंद्र नाथ राय का निधन आज ही के दिन 1954 में हुआ था। आज ही के दिन 1963 में माथे पर मुकुट जैसी कलगी और खूबसूरत पंखों वाले मोर को राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था। 1972 में आज ही के दिन युद्ध में शहीद सैनिकों की याद में दिल्ली के इंडिया गेट पर राष्ट्रीय स्मारक अमर जवान ज्योति की स्थापना की गई थी। आज ही के दिन 1982 में पर्यटकों को विलासितापूर्ण रेल यात्रा का आनंद दिलाने के लिए भारतीय रेल ने पैलेस ऑन व्हील्स सेवा की शुरुआत की थी।
1999 में आज ही के दिन बांग्लादेश के ढाका में महिलाओं के यौन शोषण पर विश्व सम्मेलन का आयोजन किया गया था। आज ही के दिन 2001 में गुजरात के भुज में आए जबरदस्त भूकंप में हजारों लोगों की जान चली गई थी। 2001 में आज ही के दिन गायिका लता मंगेशकर और शहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। आज ही के दिन 2004 में माइक्रोसॉफ्ट अध्यक्ष बिल गेट्स को ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ ने नाइट की उपाधि प्रदान करने की घोषणा की थी। 2004 में आज ही के दिन अफगानिस्तान के राष्ट्रपति हामिद करजई ने देश के नए संविधान पर हस्ताक्षर किए थे। आज ही के दिन 2008 में NR Narayan मूर्ति को फ्रांस सरकार के सर्वोच्च नागरिक सम्मान the Officer of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया था। 2010 में आज ही के दिन भारत की 12वीं राष्ट्रपति प्रतिभा ताई पाटिल ने पद्म पुरस्कार पाने वाली 130 व्यक्तियों के नामों की घोषणा की। इनमें रंगमंच जगत की जोहरा सहगल, रेखा बैडमिंटन खिलाड़ी साइना नेहवाल, क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग जैसे नाम शामिल किए गए थे। आज ही के दिन 2010 में भारत ने मीरपुर में बांग्लादेश से दूसरा टेस्ट 10 विकेट से जीतकर सीरीज पर 2-0 से कब्जा किया था। पंजाबी, हिंदी और उर्दू भाषाओं में लिखने वाले प्रसिद्ध साहित्यकार करतार सिंह दुग्गल का निधन आज ही के दिन 2012 में हुआ था।
आज के इतिहास में बस इतना ही। कल का इतिहास लेकर पुनः हाजिर होंगे। नमस्कार।